दोस्तों यहाँ पे ये भी लिखा आ चुका है, यानी टीवी चालू हो रहा है लेकिन ये भी लिखा यहाँ पे आ चुका है, फिर भी इसमें क्या हो रहा है, इसका पिक्चर नहीं आ रहा है, यानी वीडियो सिग्नल नहीं आ रहा है। वीडियो सिग्नल लगाने की वजह से लगा रहा हूँ फिर भी कोई भी वीडियो नहीं है। तो इस टॉपिक के ऊपर मैं आप लोगों का आज वीडियो दिखाऊंगा, देखते रहें आखिर तक वीडियो देखिए। और आप लोग जो है ऐसा अगर फॉल्ट आते हैं आपके सामने कि ए भी कनेक्शन ए भी है लिखा है पिक्चर में, लेकिन डी टी एच कनेक्शन यानी केबल कनेक्शन लगाने से भी पिक्चर नहीं आता है, तो प्रॉब्लम बहुत आसानी से सॉल्यूशन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे बोर्ड आप लोग देख सकते हैं, ये जो मेन बोर्ड है इसका, ये बोर्ड है एल जी कंपनी का ओरिजिनल बोर्ड। ओके, तो इसका एक एक केबल को खोल लेता हूँ और खोलने के बाद बैक साइड पे आके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो मेन जो पॉइंट होता है, ऐसा प्रॉब्लम आने से कहाँ पे चेक करना चाहिए। तो देखिए फर्स्ट टाइम तो कुछ भी चेक करना नहीं है, फर्स्ट टाइम एक चीज़ आपको चेक करना है, बस वन चीज़। वो क्या है, एक जगह पे जो मस्ट चेक करना है और वहाँ पे ही प्रॉब्लम होते हैं, यानी उसी लाइन पे प्रॉब्लम होता है, तो उस लाइन को चेक करना है। तो उस लाइन को कैसे चेक करेंगे, इसके लिए एक मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ेगी और मल्टीमीटर को बीप रेंज पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो देखिए बीप रेंज पे सिलेक्ट कर लिया मल्टीमीटर को। अब क्या करना है, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ से जो येलो कलर है, जिसको हलूद कलर बोलते हैं, वो कलर यहाँ से वीडियो सिग्नल इनपुट होता है। तो वो जो वीडियो सिग्नल इनपुट होता है उसका जो पिन है वो पिन है ऊपर वाला। तो ऊपर में जो पिन है उस पिन को लाइन जो है उस लाइन का जो रेल यानी ट्रेसिंग करना पड़ेगा उसको। तो देखिए उस लाइन को ट्रैक करना पड़ेगा। तो उस लाइन को ट्रैक करके आपको जाना पड़ेगा मेन आईसी तक, यानी कहाँ से कितना सप्लाई हो रहा है। तो देखिए फर्स्ट टाइम मैं इसको एक ग्राउंड ले लिया और वीडियो इनपुट के जगह पे लगा दिया पॉजिटिव वायर। तो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है, ओके, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। तो चलिए अब उस लाइन को ट्रैक करके जाएंगे जितना दूर जा रहे हैं, यानी मेन आईसी तक जाएंगे। और मेन आईसी तक जाते जाते मिडिल पे जो सारे जो कंपोनेंट्स हैं, कुछ रेजिस्टेंस होता है, कुछ कंडेंसर होते हैं, वो सब चीज़ भी चेक करेंगे एक एक करके कि वो सब ख़राब है या फिर नहीं। तो देखिए तो दोस्तों यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे जा, क्योंकि यहाँ पे जैक है और इस जगह पे चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर का जो ब्लैक वायर है यानी काला वायर, उसको लगा देना है वीडियो इनपुट की जगह पे, वहाँ जहाँ से एवी कनेक्शन इनपुट होता है। और एक तो है इसको लाइन जो है इसका, इस लाइन को मैं ट्रैक कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ से यहाँ से लाइन जा रहा है, लाइन जाते जाते कहाँ तक पहुँचे, लाइन जाते जाते यहाँ तक आ चुका है। तो एक एक पॉइंट को चेक करके करके आपको जाना है, ऐसे जैसे मैं चेक कर रहा हूँ। और देखिए इस रेजिस्टेंस आ गया बीच में, और रेजिस्टेंस के इस पार में 46 ओहम्स जो बता रहा है, लेकिन उस पार में कोई भी ओम्स नहीं है। देखिए अच्छा से आप लोग देखिए, देखिए वीडियो सिग्नल के इनपुट में मैं लगा दिया ब्लैक वायर को यानी काला कॉर्ड को, और देखिए और रेजिस्टेंस के इस पार में देखिए 46 ओम्स, लेकिन उस पार में देखिए, देखिए 46 ओम्स, लेकिन इस पार में देखिए, देखिए कोई भी ओम्स नहीं शो हो रहा है। तो क्या ये ख़राब हो चुका है ये रेजिस्टेंस, जिसकी वजह से वीडियो सिग्नल इनपुट नहीं होता है? तो देखिए चलिए उसको मेजर कर लेते हैं। उसके लिए रेजिस्टेंस को ही मेजर करेंगे डायरेक्टली। तो रेजिस्टेंस को जब मेजर करने जा रहा हूँ, एक सौ उनसत्तर ओम्स शो हो रहा है, यानी ये जो रेजिस्टेंस है थोड़ा सा हाई हो चुके हैं, कोई बात नहीं है, चलेगा। एक सौ सत्तर उनसत्तर ओम्स आ रहे हैं। तो उस लाइन को आप ट्रैक करके जाएंगे रेजिस्टेंस के उस पार से मेन आईसी तक जो कनेक्शन है वो कनेक्शन देखेंगे। तो देख लो फ्रेंड्स, यहाँ पे कोई भी ओम्स शो नहीं हो रहा है। हालांकि यहाँ पे जो एक कंडेंसर लगा है छोटा सा, जो फिल्टर है, तो देखिए मैं कहाँ पे चेक कर रहा हूँ। देखिए तो इस जगह पे जो है वीडियो इनपुट होता है, यानी जो केबल कनेक्शन यानी सेट टॉप बॉक्स का जो कनेक्शन होता है वो कनेक्शन आके रेजिस्टेंस के थ्रू भाया होते हैं। उसके बाद एक कंडेंसर रहता है, उसके बाद मेन आईसी को मिलता है वो सिग्नल, वीडियो सिग्नल। उसके बाद क्या होता है, वीडियो चल पाता है। लेकिन यहाँ पे हुआ क्या है, सब सही है, यानी रेजिस्टेंस इसका सही है और जो कंडेंसर है छोटा सा वो भी सही है, लेकिन यहाँ पे डायरेक्टली अगर मैं आईसी को मेजर करने जा रहा हूँ तो आईसी पे भी कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है। देखिए मेन आईसी पे कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है। इस जगह पे मेन कनेक्शन इनपुट हो रहा है यानी वीडियो सिग्नल का, लेकिन कोई भी ओम्स यहाँ पे नहीं शो हो रहा है। तो देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे और कुछ नहीं है। फाइनली हम लोग श्योर हो चुके हैं कि यहाँ पे जो मेन आईसी है वो मेन आईसी टोटल ही ख़राब हो चुका है। यानी जो इसका जो बाज, आसमान से जो बाज गिरता है ना बरसात के टाइम में, उसकी वजह से ऐसा होता है ज़्यादा। ये भी कनेक्शन में प्रॉब्लम बहुत होते हैं। तो ऐसे में अगर आप लोग वीडियो सिग्नल को बाज पड़ते टाइम अगर खोल के रखेंगे तो टीवी का जो है सेफ रहेगा टीवी। तो देखिए मेन आईसी को मैं खोल दिया और खोलने के बाद मैं आप लोगों को नंबर दिखा रहा हूँ, इसका नंबर कितना है। तो बहुत ही कॉमन नंबर है एलजी कंपनी का, देखिए। ओके, तो अब जो आईसी लगाने वाला हूँ मैं, ये आईसी लगाऊंगा उन्नीस तेईस का, यानी मेन प्रोसेसर जो है प्रोसेसर ख़राब हो चुका है, ये तो श्योर हो चुके हैं। तो आप लोग आईसी खोल के भी ना टेस्ट करके भी कैसे मालूम होगा आप लोगों को कि आईसी ख़राब है, श्योर हो सकते हैं। तो आप लोग वीडियो देख लिए और आशा करता हूँ कि इस वीडियो देखने के बाद आप लोगों को प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो देखिए मेन आईसी को मैं लगा दिया और लगाने के बाद अभी मैं इस पर लाइन दूंगा, यानी टीवी पे लाइन चालू करूँगा और टीवी चालू करते ही जो वीडियो सिग्नल है वो वीडियो सिग्नल लगाऊंगा। तो पहले बोर्ड को थोड़ा सा से, सेट कर देता हूँ, सेट पे जस्ट चेक करने के लिए। इसका स्पीकर नहीं लगाऊंगा और जो है डिकोडिंग कॉइल का वायर भी नहीं लगाऊंगा, जस्ट मैं चेक करूंगा कि वीडियो सिग्नल आ रहा है कि नहीं। तो देखिए, तो वीडियो इनपुट कर दिया और साउंड का भी दे दिया एक, बस दो पॉइंट का है। अभी देखिए दोस्तों क्या होता है।
तो यहाँ पे थोड़ा सा मैग्नेटिंग है, red wire, sorry red colour, कोई बात नहीं है, छूट जाएगा। तो जस्ट प्रॉब्लम आप लोग देखिए। तो ये भी करते ही देखिए अभी जो पिक्चर है इसका पिक्चर बिल्कुल आ चुका है। तो आशा करता हूँ आप लोगों को फ्रेंड्स समझ में आ चुका है कि इसका जो मेन आईसी है, ये आईसी ख़राब होने की वजह से पिक्चर नहीं दे रहा था। तो बस ऐसे अगर आपके सामने भी प्रॉब्लम आते हैं तो बहुत आसानी से आप लोग रिपेयर कीजिए। तो देखते रहें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।